तुम बिन तुम कौन हो ये पूरा-पूरी तो कुई नहीं बता सकता है तुम जितना जानकरी तुम्हारी बारे में लोगों को देते हो तुम ऐसे हो, ऐसे बाते करते हो, वो सब तो सत्य होता नहीं है कभी तुम कूभाशी होते हो हमेशा एक्चुलि तुमारी अंद्रो नीमन हमेशा कूँ है नहीं लेकिन नहेंकार की बलभूत तुम हो जाते हो और कभी-कभी जब तुम कूँ हो तुम दिखावे के लिए अच्छे बाते करते हो तो दोनों तुम नहीं हुए न ऐसी तुम भ्रमित अपने आपको करते ही रहते हो तुम हो क्या तुम जानते ही नहीं हो जादा तर जूट में जिन्देगी बिच जाता है तुम हो एक दिखाते एक इस जो फाद में या ऐसे जो नेट में तुम फस गए हो जूट की बलय में तुम लपट गए हो उससे रिवाइंड करके स्थापन तो दुसरे कोई ही कर सकता है तुम तो करने ही पाऊगे तुमको अगर कोई बांध दिया तुमारी इच्छा की कारणी बांध ले लगा पहले तुमारे बंधन बड़ा अच्छा लगा बाद में तुम उससे मुक्त नहीं हो पाऊगे दूसरे किसी हैंड की साहारा चाहिए बस उसकी नम गुरु इसलिए उनकी पुजा की रखम उहां पे बैठके स्री दुर्गा की आरधना अलग होती है यहां की 2 हरा अलग होती है कि कि रावन बढ़ तुम पर होनी है होती भी है कोural ने सात हुआ aha लेकिन रखने पाते क्योंकि साधना पर नहीं रहते हैं साधना शब्द की अर्थ क्या है प्राक्टिस तुम जागति कोई भी पढ़ाई कामकाज फ्रेंड्शिप रिलेशन संगसार कुछ भी रखने के लिए कितना हद तक समाय वैयाई करते हो बस इतनी छोटी सी बात तुमारे पाले परता नहीं है अगर तुम नहीं रहोगे ना रिलेशन रहेगा ना कमाई रहेगा ना धंदा रहेगा ना संसर रहेगा गुरु तुमारी रहने की बात कहते है और तुम समाज में रहने के लिए बात करते हो अलग तो नहीं है तुम तुम बन जाओ तुम तो समाज में सही सलामत रहे पाऊगे इसलिए तुमारी रावन बद हो तुमारी आराधन पूर्ण हो तुमारी लय में प्रतिष्ठित होने में यह दुर्गाउन श्ठान की पवित्रता तुमारी मन पे धरा रहे अधरा रहने के लिए तुमारी जा पवित्रता वो ना जाए तो धरा कहां रहेगा तुमारी घठ खाली ना हो मन रूपी भावना अगर शुन्न ना हो तो शुद्धता से पूर्ण कैसी होगी लए इसको कहते है जो मन पूर्णता से शुन्ने हो मन इश्वर मुखी में पूर्ण रहे हैं तो अहनकार रहेगा नहीं एहंकार सुन्ने रहेगा तो वो सुन्ने के होने के लिए एहंकार सुन्न होने के लिए इश्वर पूर्ण होना परेगा